हेलो गाइस वेलकम बेक टो माई चैनल अगर आप भी स्टाइलिस्ट और अट्रेक्टिव दिखना चाहते हैं अपनी प्रस्नेलिटी को काफी हद तक ग्लेमरेस दिखाना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका लुक जो है बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल आए तो आज की व आउटफिट हैं काफी हद तक स्टाइलिस्ट और अट्रेक्टिव दिखाएंगे आपकी परस्नेलिटी को तो देखते हैं कि किस तरह के पांच फुटवेर हम अपने लाइफ स्टाइल में एड़ करेंगे और किस किस तरह के आउटफिट के साथ एड़ करेंगे पहले नंब आपको डेफिनेटली पढ़ने वाली है तो इस तरह की जो स्पोर्ट शूज हैं आप अपने लिए जरूर ले और चाहे आप इंडियन पहने या वेस्टन दोनों के साथ ही यह आसानी से वेयर कर सकते हैं और काफी स्टाइलिस्ट लुक आप पा सकते हैं उसके बाद आते है हमारी सेकंड नमबर पर प्लेट फॉर्म हील अगर आपकी हाइट कम है और यह हील आपकी हैल्प करेंगे आपको लोंग दिखाने में और यह देखने में भी काफी स्टाइलिस्ट लगती हैं अगर आप इंडियन एथनिक ड्रेस वेयर करते हैं तो यह आपके लिए बैस्ट हमारे फ्लिप फ्लॉप्स जो है यह आपके ड्रेसिंग सेंस को कूल लुक देते हैं समर के मोसम में यह काफी कमफर्टेबल रहती हैं कूल जीन्स शर्ट आदी के साथ आप इन्हें वेयर कर सकते हैं और यह बहुत ही अच्छी लगती है और इंडियन ड्रेसिस के साथ तो य बहुत ही जादा अच्छी लगती है चाहे आप सूट सलवार यूज कर रहे हो या फिर आप ने इस प्लाजो पैंट पहनी हो उनके साथ आप इन्हें इजली वेयर कर सकते हैं फॉर्थ नंबर पर आती हैं हमारी स्ट्रेपी हील्स यह किसी भी ड्रेस को ग्लेमर्स बना सकती हैं इसे आप वेस्टर और इंडियन दोनों तरह की ड्रेस के साथ वेयर कर सकते हैं अगर आपको जटपट कहीं जाना है तो सिंपल सी जीन्स टी-शिट के साथ केवल इन हील्स को पहन कर आप सूपर स्टैलिस्ट धिख सकती हैं अगर आप इंडियन पहन रहे हैं तो आपने अगर लेगिंग डाली है या प्लाजो पेंट डाली है तो उसके साथ भी ये सेंडल्स बहुत ज़्यादा अट्रेक्टिव लगती है एंकर लेंथ प्लाजो के साथ भी आपने वेर कर सकते हैं फिफ नमबर पर आती है हमारी क्लॉंग्स हील ये हील कूल और कमफर्टेबल लुक के लिए बैस्ट है इन्हें आप कैजवल वेर से लेकर फॉर्मल वेर के साथ एजली वेर कर सकते हैं और काफी कूल लुक पा सकते हैं बहुत ही अट्रेक्टिव और स्टाइलिस दिख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा अपने सके संबंदियों के साथ अगर आप मेरे चैनल को फर्स टाइम देख रहे हैं तो सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग